हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूग चैनल मैं करण आज आपको आपके मूबाइल की एक खाश सेटिंग बताने वाला हूं जब भी आपने फोन को यूज करते हैं या कोई नई एप डाउनलोड करते हैं तो आप तेखते होंगे कि उसमें हाफ स्क्रीन पर ही आपको स चीज दिखाए दे रहा होगा तो अगर आप चाहते हैं कि वह फूल स्क्रीन में आपको दिखाए दें तो इसके लिए आप सबसे पहले अपने सेटिंग में जाए जाने के बाद यहां पर आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ओप्शन दिखेगा इसे ओपन कर लेज जिसमें आइटोमेटिक फील का ओप्शन देता है वो अपने आप अटो फील हो जाते हैं तो आप यहां इसको बैक हो जाएगा उसके बाद आप यहां पर डिस्प्ले एड टॉप अप दे स्क्रीन यहां पर एक ओप्शन होगा इसको ओपन कर लिजिए यहां पर आपको 3-4 ओप्शन दिखाई देंगे इसमें सबसे पहले नमबर पर अटोमेटिक फिटिंग इसमें क्या होता है जब भी कोई आप डाउनलोड करते हैं तो इसमें अपने आप पूरे स्क्रीन पर फिट हो जाता है अगर आप इसको करते हैं तो अपने आप फिल हो जाएगा जिस ह आप 3rd option पर करते हैं जैसे हमारा दियाएगा तो इसमें एक लाइन बन जाएगी वह ब्लाक लाइन से नीचे ही किसी भी एप कर डिस्प्ले आपको दिखाए देगा किसी भी एप की स्क्रीन आप दिखाए बेगा वह पूरा आपके अपने इरिया को नहीं दिखाएगा तो इसलिए आप अगर चाहते हैं इसको फूल करना तो इसके लिए आपको सेटिंग में जाकर सेकेंड वाले पे क्लिक कर दीजिए सेटिंग में होने के बाद आप बैक आईए आपको यहां पर जितने भी एप दिखेंगे सब में आपको कौन के एडिया करना है इसके होने के बाद आप जो भी एप यूज करेंगे चाहे वो यूटूब हो चाहे वो इस्टाग्राम हो आपको सभी वो फूल स्क्रीन में दिखेंगे तो ऐसे ही मज़दार वीडियो के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकन को प्रेस कर दें थैंक्यू